जै मातादी दुरुगा कवच हिंदी में देवी दुरुगा कवच के पाट से मिलता है आरोग्य का सुभ बर्दान इस पाट से सरीर के समस्त अंगों की रक्षा होती है यह पाट महामारी से बचाओ की सक्ति देता है और यह पाठ संपुर्ण आरोगे का सुबर्दान भी देता है अत्यंत गोपनिये पाठ है इसे पूरी पवित्रता से किया जाना चाहिए कि हे पितामा जो इस संसार में परम गोपनिये तथा मनुस्यों की सब प्रकार से रक्षा करने वाला है और जो अब तक आपने दूसरे किसी के सामने प्रकट ना किया हो ऐसा कोई साधन मुझे बतलाईए तब ब्रह्मदेब कहते हैं हे ब्रह्मन ऐसा साधन तो एक देवी का कबच्छी है जो गोपनिये से भी परम गोपनिये पवित्र और संपुर्ण प्रानियों का उपकार करने वाला है महामुने उसे स्रवन करो पर्थम नाम सैल पुत्री है दूसरी मूर्ति का नाम ब्रह्मचारनी है तीसरा स्वरूप मा चंद्र घंटा के नाम से प्रसिद्ध है और चौत्री मूर्ति को कुसमांडा कहते है पांचवी दुर्गा का नाम इसकंद माता है छटी देवी का त्यायनी कहलाती है साथमा काल रात्री और आठमा सरूप महागवरी के नाम से प्रसिद्ध है नभी दुर्गा का नाम सिद्धी रात्री है ये सब नाम सरवग्य महात्म बेद भगवन के द्वारा ही परतिपादित हुए हैं जो मनुस्य अगनी में जल रहा हो रन भूमी में सत्रों से घिर गया हो विशब संकट में फस गया हो तथा इस प्रकार भह से आतुर होकर जो भगवती दुरगा की सरन में प्राप्त हुए हो उनका कभी कोई अमंगल होता ही नहीं युद्ध समय संकट से पढ़ने पर भी उनके उपर कोई विपत्ती दिखाई नहीं देती उनके सोक, दुख और भै की प्राप्ती उनको नहीं होती जिन्होंने भक्ति पुरवक देवी का स्मरन किया है उनका निश्चे ही अभ्यूत्य होता है देवे स्वरी जो तुम्हारा चिंतन करते हैं उनकी तुम्हारा चिंतन करते हैं चामुंडा देवी प्रेद पर आडूर होती है बराही भैसे पर सवारी करती है एंद्री का वाहन एरावात आती है और बैसनवी देवी गरूर पर ही आसन जमाती है महाई स्वरी ब्रिसब पर आडूर रहती है कौमारी का मयूर बाहन है और भगवान बिश्णू की प्रेतमा महा लक्षमी देवी कमल के आसन पर बिराजमान है और हाथों में कमल धारन किये हुए है ब्रिसब पर आरूर इस्वरी देवी ने स्वेत रूप धारन कर रखा है और ब्राह्मी देवी हंस पर बैठी हुई है सब प्रकार के आभुसनों से विभुसित है इस प्रकार ये सभी माताएं सब प्रकार की योग सक्तियों से संपन है इनके सिवा और भी बहुत सी देविया है जो अनेक प्रकार के आभुसनों की सोहा से युक्त और नाना प्रकार के रतनों से सुसोभित है ये संपुर्ण देवियां क्रोध से भरीवी हैं और भक्तों की रक्षा के लिए रत पर बैठी दिखाई देती हैं ये संख, चक्र, गदा, सक्ती, हल, मूसल, खेटक, तोमर, परसु, पास, कुंत और त्रिसूल एवं उत्तम, सांख, धनूस, आदि, अस्तसस्तर अपने हाथ में धारन करती हैं देतीयों के सरीय का नास करना, भक्तों को अभैदान देना और देवताओं का कल्यान करना ही इनके अस्त-स्त धारन करने का उद्देश्च है महान रोदर रूप अत्यन्त घोर प्राकरम महाबल और महान उत्साह देवी देने वाली देवी तुम महान भै का नास करने वाली हो तुम्हें नमस्कार है तुम्हारी और देखना भी कठिन है सत्रूों का भै बढ़ाने वाली जगदम् executives मेरी रख्चा करे पुर्व दिसा में एंद्र सक्ति मेरी रख्चा करे अगनी कौन में अगनी सक्ति दक्षिन दिसा में बराही और नतित कोन में खटगधारनी मेरी रख्चा करे पस्चिन दिसा में वानुनी वायब बिकोन में म्रिग का सवारी करने वाली देवी मेरी रख्चा करे उत्तर दिसा में कौमारी और इसान कोन में सूलधारनी देवी रख्चा करे ब्रह्मानी तुम उपर की ओर से मेरी रक्षा करो और बैसनेवी देवी नीचे की ओर से मेरी रक्षा करे इसी प्रकार सब को अपना वाहन बनाने वाली चामुंडा देवी दसो दिसाओं से मेरी रक्षा करे जया आगे से और भी जया पीछे से मेरी रक्षा करे बाम भाग में अजिता और दक्षिन भाग में अपरा जिता रक्षा करे उद्योतनी सिखा की रक्षा करे उमा मेरे मस्तक पर बिराजमान होकर रक्षा करे ललाट में माला धरी रक्षा करे यसिस्विनी देवी मेरी भौहों का संरक्षन करे भाओं के मद्य भाग में त्रिनेत्रा और नतुनों की यम घंटा देवी रक्षा करे ललाट में माला धरी रक्षा करे यसस्विनी देवी मेरी भाओं का सरक्षन करे भाओं के मद्य भाग में त्रिनेत्रा और नतुनों की यम घंटा देवी रक्षा करे नासिका में सुगंधा और उपर के ओठ में चर्चिका देवी रक्षा करे नीचे के ओठ में अमरित कला और जिब्भा में सरसती रक्षा करे कौमारी दातों की और चंडिका कंठ परदेश की रक्षा करे चित्रघंटा गले की घाटी और महामाया तालू में रहकर रक्चा करे कमाक्षी ठोडी और सर्मंगला देवी वानी की रक्चा करे भद्रकाली ग्रिवा में और धनुदरी प्रिष्टबंस मेरु दंड में रहकर रक्चा करे कंठ के बाहरी भाग में नील ग्रिवा और कंठ की नली में नल कूबरी रक्षा करे दोनों कंधों में खटगनी और मेरी दोनों भुजाओं की बज्रधारनी रक्षा करे दोनों हाथों में दंडनी और उंगलियों में अंबिका रक्षा करे सुलेस्वरी नकों की रख्षा करे और कुलेस्वरी कुछी पेट में रख्षा करे महा देवी दोनों अस्तनों की और सोक विनासनी देवी मन की रख्षा करे ललिता देवी हिर्दय में और सूल धारनी उदर में रख्षा करे नाभी में कामिनी और गुहा भाग में गुहेस्वरी रक्षा करे पूतना और कामिका लिंग की और महिस वाहिनी गुदा की रक्षा करे भगवती कटी भाग में और बिंदवासनी घुटनों की रक्षा करे संपुर्ण कामनाओं को देने वाली महावला देवी दोनों पिंडलियों की रक्षा करे नार सिंग ही दोनों घुटनियों की और तेजसी देवी दोनों चरनों के प्रिष्ट भाग की रक्षा करे स्री देवी पैरों की उंगलियों में और तलवासनी पैरों के तलवों में रहकर रख्चा करे अपनी दारों के कारण भयंकर दिखाई देने वाली दरश्टांत कराली देवी नक्खों की और उर्ध केसनी देवी केसों की रख्चा करे रोमावलियों के छिद्रों में कौवेरी और तवचा की वागेस्वरी देवी रक्षा करे पारवती देवी रक्त मज्जा वसा मांस हड़ी और मेद की रक्षा करे आतों की काल रात्री और पित्त की मुकुटे स्वरी रक्षा करे मुलाधार आदी कमल कोसों में पदमावती देवी और कफ में चुडावनी देवी इस्तित होकर रक्चा करे नख के तेज की जौला मुखी रक्चा करे और जिसका किसी भी अस्त से भेदन नहीं हो सकता वह अभेद्या देवी सरीर के समस्त संधियों में रहकर रक्षा करें ब्रह्मानी आप मेरे विरी की रक्षा करें छत्रे सुरी छाया की और धर्मधारनी देवी मेरे एहंकार मन बुद्धी की रक्षा करें हाथ में बज्र धारन करने वाली बज्र हस्ता देवी मेरा प्रान अपान ब्यान उदान समान वायू की रक्षा करें कल्यान से सुसोभित होने वाली भगवती कल्यान सोभना मेरे प्रान की रक्षा करें रस रूप गंद सब्द असपर्स इन विस्यों का नुभप करते समय योगिनी देवी रक्षा करें और सत्वगुन रजोगुन तमोगुन की रक्षा सदा नारायनी देवी करें बराही आयू की रक्षा करें बैसनवी धर्म की रक्षा और चक्रिनी चक्र धारन करने वाली देवी यसकिर्ती लक्षमी धन और विद्या की रक्षा करें इंदरानी आप मेरे गोत्र की रक्षा करें, चन्री के तुम मेरे पस्वों की रक्षा करो और महालक्ष्मी पुत्रों की रक्षा करें, भैरवी पत्नी की रक्षा करें, मेरे पत्थ की सुपता और मार की छेम करी रक्षा करें, राजा के दरबार में महालक्ष्मी रक्षा करे और सब और से ब्याक्त रहने वाली बिजय देवी संपुर्ण भयों से मेरी रक्षा करें देवी जो अस्थान कवच में नहीं कहा गया है रक्षा से रहित है वह सब तुम्हारे द्वारा सुरक्षित हो क्योंकि तुम बिजय सालिनी और पाप नासिनी हो यदि अपने सरीर का भला चाहे तो मनुस से बिना कवच के कहीं एक पग भी न जाए कवच का पाठ करके ही यात्रा करें कवच के द्वारा सब और से सुरक्षित मनुस से जहां जहां भी जाता है वहाँ वहाँ उसे लाव ही लाव होता है धन लाव होता है संपुर्न कामनाओं की सिद्धी होती है और विजय की प्राप्ती होती है जिस जिस अभिष्ट वस्तू का चिंतन करता है उस उसको निश्चे ही प्राप्त कर देता है वह पुरुस इस पृत्वी पर तुलना रहित महान एस्वरे का भागी होता है कवज से सुरक्षित मनुस निर्भय हो जाता है युद्ध में उसकी पराजय नहीं होती और वह तीनों लोकों में पूजनी है देवी का यह कवज देपताओं के लिए भी दुरलव है जो परतिदिन नियम पुर्वक तीनों संध्याओं के समय स्त्रधा के साथ इसका पाठ करता है उसे देवी कला प्राप्त होती है और वह तीनों लोकों में कहीं भी पराजित नहीं होता इतना ही नहीं वह अल्प मिर्तिव रहित हो सौ से भी अधिक वर्सों तक चीवित रहता है मकरी चेचक कोड आदी उसकी संपुन ब्याधिया नस्ट हो जाती है कनेर भांग हपीन धतुरे आदी का अस्थावर बिस सांप बिच्चु आदी के काटने से चड़ा जमंग बिस और अही फेन और तेल के सयोग आदी से बनने वाला कृत्रिम बिस ये सभी प्रकार के बिस दूर हो जाते हैं उसका कोई असर नहीं होता इस प्रतिवी पर मारन मोहन आदी जितने आभीचारिक प्रयोग होते हैं इस प्रकार के मंत्र यंत्र होते हैं वे सब इसकबच को घृदय में धारन कर लेने पर उस मनुस्य को देखते ही नस्ट हो जाते हैं। भयानक, डाकिनिया, गरह, भूत, पिचास, यक्ष, गंधर्व, राक्षस, ब्रम राक्षस, बेताल, कुस्मांड और भैरव आदी अनिष्ट कारक देवता भी हिरदय में कवच धारन के रहने पर उस मनुस्य को देखते ही भाग जाते हैं। कवच धारी पुरुष को राजक्ष से सम्मान ब्रधी प्राप्ती होती है और यह कवच मनुस्य के तेज की ब्रधी करने वाला और उत्तम है। कवच का पाठ करने वाला पुरुष अपनी कीर्थी से विभोसित भूतल पर अपने सुयस से साथ साथ ब्रधी को प्राप्त होता है जो पहले कवच का पाठ करके इसके बाद सबसथी चंडी का पाठ करता है। उसकी जब तक वह बन परवत काननों सहीतिय प्रतिवी ठीकी रहती है तब तक वहां पुत्र पौत्र आदि संतान प्रमपरा बनी रहती है देह का अंत होने पर वह पुरुस भगवती महामाया के प्रसाथ से नित्य परंपद को प्राप्त होता है जो देपताओं के लिए भी दुरलब है वह सुन्दर दिव्य रूप धारन करता है और कल्यान सिप के साथ आनंद का भागी होता है इती देव्या कवचंग संपूर्णम हर हर महादेव प्लीज लाइक कर सब्सक्राइब करें धन्यवाद कर दो कि साथ आनंद के लिए एक भागी हाद कि अजय कोता है जो दो दो है उन्यवादा ग्राप्त है आनंद